नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का pk advance psycho YouTube channel पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि बीएड की जो एग्ज़ाम है उसके प्रश्न पत्र हैं, उन सभी के मात्र हम 10 प्रश्न आपको बताते हैं एग्ज़ाम टाइम पर, और वो 10 प्रश्न आपके एग्ज़ाम में हूबहू छपने वाले होते हैं। अब तक की जो एग्ज़ाम लगी है उनमें बिल्कुल संभवतः देखा गया है 80 नहीं, 90 नहीं, 100% आपको क्वेश्चंस आपको यहीं से मिलने वाले हैं। तो आप बिल्कुल गौर फरमाकर अपनी नोटबुक खोलकर इन क्वेश्चंस को नोट करें और तैयारी करना प्रारंभ कर दें। तो बीएड द्वितीय वर्ष की बात करेंगे तो प्रथम वर्ष के पेपर्स में बना चुका हूँ सारे, वो देख लें। आ, साथ में बीएड सेकेंड ईयर की क्वेश्चन श्रृंखला चल रही है और मात्र इस पेपर में 10 प्रश्न मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले के 10 क्वेश्चन मैं आपको बता चुका अलग अलग पेपर्स में, और आगे के पेपर्स को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें, अपने मित्रों के साथ साझा करें। साथ में विशेष जानकारी के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सअप, केवल व्हाट्सअप कर सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट कर देते हैं अपनी क्लास को। पहला प्रश्न आपके लिए आपकी स्क्रीन पर, ये क्लास आप सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, चाहे कोटा से हो, राजस्थान से हो, सुखाड़िया से हो, जयनारायण व्यास से हो, महर्षि दयानंद सरस्वती से हो, गंगा सिंह से हो, कहीं से भी आप, जहाँ पर भी आपका ये पेपर चलता है वो आप देख लें। इंटीग्रेटेड के विद्यार्थियों के लिए भी क्लास आपके लिए रहेगी, तो इंटीग्रेटेड जो विद्यार्थी हैं वो भी इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ सकते हैं। पहला प्रश्न आपके लिए समावेशी वाले पेपर से, तो पहला प्रश्न आपके लिए क्या है दोस्तों, तय माने कि अब तक का जो आप पुराने पेपर्स देख लिए, पुराने वीडियोस देख लिए, मिलाकर देखें आपको सारे प्रश्न, एक भी प्रश्न आपको सिंगल बाहर नहीं मिलेगा, क्योंकि 10 प्रश्न आपको बताते हैं और आपके एग्जाम में ऐसे कैसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला प्रश्न, शिक्षा में समावेशन। पहला प्रश्न क्या है, शिक्षा में समावेशन की अवधारणा को स्पष्ट करते हुए, अर्थात समावेशन क्या है यह आपको देखना है, इसका अर्थ परिभाषा आपको देखनी है। विशिष्ट शिक्षा की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, अर्थात शिक्षा में समावेशन का क्या रोल है, अर्थात समावेशन का पहले तो आपको अर्थ परिभाषा देखनी है, साथ में विशिष्ट शिक्षा के अंतर्गत इसकी जो विशेषताएं हैं उन पर आपको प्रकाश डालना है, अर्थात विशेषताओं को आपको पढ़कर जाना है। कहने का मतलब ये है समावेशन वाला टॉपिक है, उसको अच्छे से आपको देखकर जाना है। पहले प्रश्न की बात मैं कर चुका हूँ, दूसरे प्रश्न पर हम चलते हैं। चलिए दोस्तों दूसरा प्रश्न आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए दोस्तों, आपके लिए इंपॉर्टेंट सारे पेपर्स के इंपॉर्टेंट मात्र 10-10 क्वेश्चन मैं आपको हर पेपर में बताऊंगा। देखिए दूसरा क्वेश्चन है आपके पास, एकीकृत शिक्षा पर टिप्पणी लिखते हुए, कौन सी शिक्षा पर, एकीकृत शिक्षा पर टिप्पणी लिखते हुए एकीकृत और समन्वित शिक्षा की प्रकृति एवं उद्देश्यों को स्पष्ट करना है। दो ही बात है, एक तो आपकी कौन सी एजुकेशन एकीकृत और एक कौन सी समन्वित।
इस प्रश्न को आपसे दोनों से अलग अलग करके भी पूछा जा सकता है, या फिर आपसे क्या पूछा जा सकता है, आपसे दोनों में क्या पूछा जा सकता है, अंतर पूछा जा सकता है कि दोनों में अंतर बताए कि एकीकृत शिक्षा क्या होती है और समन्वित शिक्षा क्या होती है, दोनों में मुख्य रूप से क्या अंतर होता है। तो इस तरह से आपकी लैंग्वेज को घुमाया जा सकता है। कहने का मतलब यह है आपको एकीकृत शिक्षा क्या है इसको आपको देख कर जाना है, साथ में समन्वित शिक्षा है ये आपको विशेष रूप से देख के जानी है, इसकी प्रकृति और उद्देश्यों को आपको देख कर जाना है। तो दूसरे प्रश्न की चर्चा कर चुके हैं। क्लास पसंद आ रही तो लाइक जरूर कर लें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और तीसरे प्रश्न की चर्चा हम आपसे कर लेते हैं। चलो भाई, तीसरा प्रश्न बिना समय गवाए आपके सामने आ चुका है। देखिए महत्वपूर्ण दस प्रश्नों की श्रृंखला, ओनली फॉर दस क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में छपने वाले हैं। समावेशी शिक्षा क्या है, अर्थात इंक्लूसिव एजुकेशन है वो क्या है, ये आपको देखना है। सौ प्रतिशत लिख लेना, एग्जाम में आएगा सौ प्रतिशत। समावेशी शिक्षा क्या है, समावेशी शिक्षा की विशेषताओं, आवश्यकताओं में महत्व का वर्णन कीजिए। समावेशी शिक्षा के अर्थ परिभाषा देखनी है। समावेशी शिक्षा की विशेषताएं कौन कौन सी है वो आपको देखकर जानी है। आवश्यकताएं और इसके आवश्यकताओं के साथ महत्व आपको ऑटोमेटिक पता चले जाएंगे। तो ये क्वेश्चन आपको कहने का मतलब ये है कि पूरी जो है समावेशी शिक्षा है इसकी पूरी क्या देखनी है आपको, अवधारणा देखकर जानी है। समावेशी शिक्षा क्या है, इसकी विशेषता क्या है, प्रकृति क्या है, आवश्यकता क्या है, महत्व क्या है, सारी चीज़ आपको देखकर जानी है। चलिए दोस्तों चलते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, जब आप पेपर देखोगे तो आपको लगेगा पेपर बिल्कुल ऐसा कि ऐसा आया है, क्योंकि अब तक जो पेपर हैं वो मैं पिछले साल से मैं आपको बताता जा रहा हूँ, वो सारे के सारे, ये नहीं कि अभी का है, मैं आपको पाँच साल का पूरा जो विश्लेषण है उस, उसके आधार पर एक क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा एन सी एफ दो हज़ार पाँच, जो आप पहले के पेपर में भी इसको बता चुका हूँ और ये आपके एग्जाम में छपेगी निश्चित रूप से, आपके अधिगम के लिए आकलन वाले में छपेगी या इसमें छपेगी तय माने। एन सी एफ दो हज़ार पाँच भी इसका नाम मिल सकता है, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा दो हज़ार पाँच भी आपको मिल सकता है। हिंदी में मिलेगा तो ये मिलेगा, इसको इंग्लिश में मिलेगा तो आपको क्या मिलेगा, नेशनल करिकुलम ऑफ फ्रेमवर्क, ये आपको मिल सकता है दो हज़ार पाँच। तो एन सी एफ दो हज़ार पाँच को आपको पढ़कर जाना है। साथ में समावेशी शिक्षा और samaveshi Vidyalay की ओर संकेत करने वाले सुझावों को स्पष्ट कीजिए। कहने का मतलब यह है कि एन सी एफ दो हज़ार पाँच में समावेशी शिक्षा के लिए क्या कहा गया है, समावेशी शिक्षा और कौन सा, samaveshi Vidyalay. ध्यान रखना समावेशी शिक्षा के बारे में और किसके बारे में, samaveshi Vidyalay के बारे में एन सी एफ दो हज़ार पाँच में क्या कहा गया है ये आपको देखना है। साथ में समावेशी शिक्षा तो हमने पिछले प्रश्न में देख लिया, samaveshi Vidyalay कैसे होते हैं ये भी आपको देखकर जाना है। तो आप मुख्य मुख्य पॉइंट देखकर जाना है दोस्तों, आपको आसानी से लिख सकते हैं। एक वीडियो में आपको ये भी बना दूंगा कि पेपर किस तरह से हम करें ताकि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा अंक आ सके और अच्छी रैंक हम प्राप्त कर सकें। क्वेश्चन तो मैं आपको बताऊंगा ऐसे कैसे मिलेंगे, लेकिन आपको लिखने का तरीका भी मैं आपको अगले वीडियो में आपको वो बताऊंगा। चलें अगले क्वेश्चन में, चौथा क्वेश्चन हमारा हो चुका है, पांचवा क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर।
देख ले भाई, पांचवा क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी लग रहा है लेकिन घबराए नहीं, दस प्रश्न है, कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा प्रश्न नहीं बता रहा मैं आपको। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी, अर्थात राष्ट्रीय शिक्षा नीति कौन सी, उन्नीस सौ छियासी में विकलांगों की शिक्षा के लिए कौन कौन से उद्देश्य मुख्य रूप से निर्धारित किया गया है, इसकी पूर्ति के लिए कौन कौन सी कार्रवाइयों का अनुशंसा की है। तो आपको तो जो उन्नीस सौ छियासी की शिक्षा नीति है, उन्नीस सौ छियासी की क्या शिक्षा नीति, वो आपको पूरी पढ़ लेनी है। आप पे प्रश्न में ये सारी चीज़ जोड़ें या नहीं जोड़ें, आप अपनी लैंग्वेज फिट करके विकलांगों के लिए क्या है और उनका उद्देश्य क्या है, अर्थात उन्नीस सौ छियासी की आप जैसे ही पढ़ोगे ना तो आपको ये सारी चीज़ उसमें मिल जाएंगी ऑटोमेटिक। नहीं भी मिले तो आप इसको जोड़कर, आप सभी जानते हैं, आप सभी ने ग्रेजुएशन किया है तो किस तरह से क्वेश्चन को सेटअप करते हैं वो आप सभी जानते हैं। तो उन्नीस सौ छियासी की आप शिक्षा नीति पढ़ोगे तो उसके आधार पर जो जो उसके उद्देश्य है उनको आपको किससे जोड़ने है। विकलांगता पूछ ले आपसे, या कोई ऐसे क्वेश्चन सीमांतीकरण वाला कोई क्वेश्चन आपसे पूछ ले कि जो पिछड़ी जाति है या पिछड़े जन समुदाय है उनमें एन सी एफ सॉरी उन्नीस सौ छियासी के लिए क्या कहा गया है, है ना, या फिर महिलाओं के लिए एन सी एफ सॉरी उन्नीस सौ छियासी में क्या कहा गया है, ये आप, आप, आप अपने ऑटोमेटिक जोड़ लें। एक बार एन सी एफ दो सौ सॉरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति एन पी दो हज़ार, एन पी उन्नीस सौ छियासी, इसके बारे में आप पूरा देख कर जाएं, ठीक है। तो बड़ा क्वेश्चन है लेकिन पढ़ना क्या है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी आपको पढ़कर जाना है। चलो मित्रों अगली स्लाइड पर और अगले क्वेश्चन पर, छठा क्वेश्चन आपके सामने छोटा सा क्वेश्चन लेकर आया है। आर टी दो हज़ार नौ अधिगम के लिए आकलन वाले पेपर में भी पूछा गया था। आर टी दो हज़ार नौ आपको पढ़कर जाना है, ध्यान रखना है। आर टी दो हज़ार नौ भी आपको पढ़ना है। आर टी दो हज़ार नौ में निर्योग्यता अक्षम बच्चों के लिए क्या प्रावधान किए गए हैं, अर्थात जिनका योग्यता का जिसमें अभाव है और जो किसी कार्य को करने में असमर्थ हैं, ऐसे बच्चों के लिए आर टी दो हज़ार नौ में क्या प्रावधान किए गए हैं, वो प्रावधान आपको देखकर जाना है। आर टी दो हज़ार नौ क्या है, आर टी दो हज़ार नौ को पढ़ जाना है भाई पूरा, ध्यान रखना, इसके कंसेप्ट को पूरा लिख कर जाना है, लिख कर जाना नहीं है, चटनी बनानी है, पढ़ कर जाना है, है ना। लिख कर जाने का मतलब ये है कि आप चिट बनाकर जाओगे, चटनी बनाएंगे, हमने तो पूरा पेपर ही आउट कर दिया, आपको पता है दस क्वेश्चन में आपको बता रहा हूँ। तो आर टी दो हज़ार नौ भी पढ़नी है आपको, शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी भी आपको पढ़ना है। तो छठे क्वेश्चन में आपके आर टी दो हज़ार नौ से संबंधित क्वेश्चन आएगा। चले भाई सातवां क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ। सातवां क्वेश्चन आपके देखिए, पाठचर्या में अनुकूलन की अवधारणा को स्पष्ट करें, इसकी आवश्यकता, महत्वपूर्ण सिद्धांतों को वर्णन कीजिए। अर्थात कहने का तात्पर्य है पाठचर्या में अनुकूलन, अनुकूलन से मतलब समय परिस्थिति के अनुसार उसमें क्या परिवर्तन होने चाहिए, किस तरह का पाठ्य, किस तरह की पाठ्यचर्या होनी चाहिए वो है। अर्थात पाठचर्या के अनुकूलन की अवधारणा, अर्थात पाठचर्या क्या है, उसका अर्थ क्या है, उसकी परिभाषा क्या है, उसमें परिवर्तन होने चाहिए तो किस तरह से होने चाहिए, कौन से स्टैंडर्ड की स्टैंडर्ड की कक्षाओं के लिए किस तरह का, किस तरह की पाठ्यचर्या होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको पाठ्यचर्या का जब अर्थ परिभाषा पढ़ोगे, उसकी अवधारणा पढ़ोगे तो आपको सारी चीज़ें आसानी से मिल जाएगी। इसकी आवश्यकता एवं महत्वपूर्ण सिद्धांतों का आपको क्या करना है, वर्णन करना है कि पाठचर्या में अनुकूलनता क्यों आवश्यक है, अर्थात उसकी आवश्यकता क्या है, ये आपको देखना है। साथ में कौन कौन सिद्धांतों पर ये कार्य करते हैं। तो ये प्रश्न हमारा हो गया कौन सा, सातवां। आपको इन क्वेश्चन से संबंधित जो भी कोई सजेशंस देने हो, आपको कोई अपनी राय देनी हो तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करें।
चलें अगले क्वेश्चन में, सात क्वेश्चन देख चुके हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने। चैनल को आपने लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लिया होगा, अपने मित्रों के साथ, अपने कॉलेज के ग्रुपों के साथ जरूर इसको शेयर करें इस क्लास को, ताकि सभी का लाभ हो सके, सभी को ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल सके। बाधा रहित वातावरण, बाधा रहित वातावरण अर्थात ऐसा वातावरण जिसमें छात्र को पढ़ने में समस्या आए, उसके विकास में उसको समस्या आए, तो ऐसा वातावरण क्या कहलाता है? बाधा रहित वातावरण कहलाता है। तो बाधा रहित वातावरण से आप क्या समझते हैं? विकलांगों के लिए बाधा रहित वातावरण, किसके लिए? विकलांगों के लिए बाधा रहित वातावरण बनाने के लिए आप किन किन घटकों को ध्यान में रखेंगे? अर्थात बाधा रहित ध्यान रखना है, अर्थात विकलांगों को कोई बाधा नहीं आए, कोई समस्या नहीं आए, इस तरह का आप किस तरह का कार्य करोगे जिससे उनको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आए, उनके लिए कोई बाधा नहीं आए, ऐसे घटकों को आपको ध्यान में रखना है और घटकों की विवेचना करनी है कि जो विकलांग बालक है वो बेचारा पहले से ही परेशान है, शरीर से अंग उसका क्षत विक्षत है, तो आप उसको किसी प्रकार की उसको कार्य करने में कोई बाधा नहीं आए, ऐसे घटकों को आपको वर्णन करना है, ऐसी सुविधाओं के बारे में आपको बताना है। तो आपको कहने का मतलब यह है कि बाधा रहित वातावरण क्या होता है, जिसमें कोई बाधा नहीं हो काम करने में, विकास में, तो वो आपको पहले तो उसका अर्थ लिख देना है बढ़िया तरीके से। फिर आपको कौन से बालक जोड़ने हैं, उसमें विकलांग बालकों की जो बाधा रहित शिक्षा है, बाधा रहित वातावरण है, उसको आपको अच्छे से कंसेप्ट उसका क्लियर करके जाना है और एग्जाम में बढ़िया ढंग से लिखना है। तो ये हमारा हो गया कौन सा आठवां क्वेश्चन। मात्र दो क्वेश्चन आपके लिए, और अपना क्लास को शेयर करें, अपने साथियों के साथ साझा करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपके लिए आगे के सारे पेपर्स तैयार हैं मित्रों बनकर, आप उनको देखने के लिए चैनल से जुड़ सकते हैं। samaveshi Vidyalay, ये भी आपकी सौ प्रतिशत छपने वाला है। सारे दस प्रश्न सारे छपेंगे, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है मेरे अनुभव के आधार पर जो चीज़ मैं बता रहा हूँ वो आपको निश्चित रूप से मिलने वाली है। samaveshi Vidyalay में शिक्षण एवं अधिगम के लिए, किसके लिए? शिक्षण के लिए और अधिगम के लिए उपयुक्त वातावरण हेतु हमें किस प्रकार के कार्यों की स्थापना करनी चाहिए। जितना बड़ा प्रश्न है ध्यान रखना, उतना ही सीधा प्रश्न है, ये आप तय माने, क्योंकि छोटा प्रश्न उसमें क्या पूछा है, उसमें अंदर क्या है हमें नहीं पता, लेकिन जो बड़ा क्वेश्चन होता है ना वो पूरा डिटेल करके देता है कि हमें इसमें क्या करना है, क्या लिखना है। तो जितना बड़ा क्वेश्चन है ना उतना आसान होता है, छोटा क्वेश्चन बहुत घातक होता है, इसलिए ध्यान रखना है। जैसे आपने पढ़े होंगे ना छोटी क्लासों में संस्कृत पढ़ी होगी आपने, तो संस्कृत में जो सूत्र होते हैं उनका अर्थ छोटे सूत्र होते हैं ना, वो तो बड़े कठिन होते हैं, जबकि जो बड़े बड़े सूत्र होते हैं वो तो आसान होते हैं। ऐसे ही प्रश्नों का है, छोटे प्रश्न कठिन होते हैं, जबकि बड़े जिनकी लैंग्वेज बड़ी होती है ना, वो आपको सारा समझा कर देना है कि आपको बताना क्या है, पूरा समझा देता है। तो ऐसे इस प्रश्न में है कि samaveshi Vidyalay में शिक्षण में और अधिगम के लिए उपयुक्त वातावरण हेतु हम किस प्रकार के कार्यों की स्थापना करनी चाहिए, अर्थात बालक का शिक्षण वो सुचारू रूप से चल सके, साथ में वो अच्छे से अधिगम कर सके, ऐसा वातावरण किस प्रकार हम तैयार करेंगे, किसके माध्यम से? samaveshi Vidyalay के माध्यम से।
साथ में संसाधनों की आवश्यकता को स्पष्ट करते हुए कौन-कौन से संसाधनों की आवश्यकता होती है बालक को अच्छे शिक्षण अधिगम के लिए samaveshi Vidyalay में, वो साधनों की आपको चर्चा करनी है और उनके कार्यों का क्या करना है आपको उल्लेख करना है। एक बात, एक बात मैं कहूँ तो आपको samaveshi Vidyalay का क्वेश्चन आपको सौ प्रतिशत लिखेगा, एक तो ये लिख कर ले जाओ, सौ प्रतिशत मिलेगा। अब आपको लैंग्वेज जो मैंने बनाई हो सकता है इसे थोड़ी सी आपको अलग मिल जाए, लेकिन शब्दों का प्रवाह इसी तरह होगा, टॉपिक आपका यही रहेगा। तो samaveshi Vidyalay आपको अच्छे से पढ़कर जाना है। विकलांग बालक इनको अच्छे से देख कर जाना है, इनकी समस्याओं को कैसे हम दूर कर सकते हैं ये देख कर जाना है, ठीक है। बाकी और जो ऊपर क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ, एन पी दो हज़ार, एन पी उन्नीस सौ छियासी, एन सी ए दो हज़ार पाँच, ये सारे टॉपिक आपको देख कर जाना है। और आज का अंतिम प्रश्न, अभी तक भी क्लास को लाइक शेयर नहीं किया है तो जरूर कर दें मित्रों, इसमें आपका कुछ घाटा ही नहीं जाएगा, बस हमारा थोड़ा सा कॉन्फिडेंस जरूर बढ़ सकता है। तो चैनल को जुड़ने के लिए Pk advance psycho teaching method psychology पढ़ने के लिए आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। और दसवां प्रश्न आपके लिए मात्र छोटा सा दो टिप्पणी लेकर आया है, छोटी छोटी सी, निम्न में से टिप्पणी कीजिए, विशिष्ट बालक क्या होते हैं और अंतर्राष्ट्रीय संगठन एवं विकलांगता ये क्या है। तो विशिष्ट बालक से संबंधित आपको लघुत्तरात्मक क्वेश्चन मिल सकता है, निबंधात्मक मिल सकता है, तो विशिष्ट बालक के बारे में देखकर जाना है। और अंतर्राष्ट्रीय संगठन एवं उसमें विकलांगता, इनका क्या भूमिका है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन की विकलांगता में क्या भूमिका है, ये आपको अच्छे से देखकर जानी है। तो ये थे मित्रों हमारे दस प्रश्न। आप सभी के लिए बहुत बहुत अग्रिम शुभकामनाएं। आपको इस पेपर से बहुत कुछ मिलेगा आपको एग्जाम में, ऐसे कैसे मेरा पूर्ण विश्वास है। आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर कमेंट्स करके बताइए पेपर आने के बाद में, पेपर आने के बाद, पेपर देने के बाद में, साथ में और हम इसमें क्या बदलाव कर सकते हैं वो भी आप हमें ज़रूर बताएं। तो आप सभी ने इस क्लास को देखा, लाइक किया, सब्सक्राइब किया, इसके लिए आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.